Hello friends, welcome to Jarvis campus. आज हम बात करने वाले जो शेप्स हम पढ़ रहे हैं, कौन से वाले? थ्री डी शेप, राइट। उसमें फेसेस कौन से होते, वर्टाइसेस क्या होती है और उसकी एजिस क्या होती है, राइट। तो यहाँ पे आप लोग एक एग्जांपल ले लो, जैसे कि यहाँ पे क्यूब दिया गया है, राइट। क्यूब के बारे में आप सबको पता ही होगा कि यहाँ पे जो क्यूब है वो कैसा होता है, कैसा होता है, क्या पता है क्यूब का? कुछ भी नहीं पता होगा। चलो जानते हैं क्या होता है उसमें, कैसे होता है और क्या होता है, राइट। तो यहाँ पे आप पहले तो ये एक क्यूब है, वो हम क्या बोलेंगे उसको, पॉलीगॉन बोल पाएंगे? तो यस, ऑब्वियसली यहाँ पे पॉलीगॉन बोल पाएंगे। पॉलीगॉन बोल पाएंगे क्या? कुछ भी नहीं। यहाँ पे ये जो क्यूब है उसमें हम सिर्फ ये आगे वाली जो साइड है उसको ध्यान रखो, यानी कि ये स्क्वायर हो गया तो स्क्वायर को हम पॉलीगॉन बोल पाएंगे, राइट, ऑब्वियसली। पर ये जो यहाँ पे हम क्यूब क्यों ले रहे हैं, तो कि यहाँ पे आप क्यूब के अंदर देखो तो ये जो हमने बोला था कि आगे वाला स्क्वायर ले लेते हैं, राइट, तो वो स्क्वायर को क्या बोलते हैं, फेस ऑफ क्यूब, राइट। तो ऐसे कितने फेस यहाँ पे क्यूब में होंगे, तो काउंट करते हैं कितने फेस है। तो यहाँ पे आगे वाला एक फेस, पीछे वाला फेस, टॉप वाला फेस, बॉटम वाला फेस, लेफ्ट एंड राइट यानी कि साइड्स वाला फेस, यानी कि टोटल टू टू एंड टू, यानी कि सिक्स फेसेस हो गए, राइट। अभी यहाँ पे हमने फेसेस के तो बारे में बात कर लिया। अभी एजेस क्या होगी, तो कि एजेस यानी कि ये जो फेस होते हैं उनकी जो बॉर्डर्स होती है, यानी कि जो लाइन सेगमेंट्स होती है उनका एंड्स, यानी कि जो लाइन सेगमेंट होती है उसको हम क्या बोलते हैं, एजेस बोलते हैं। और ये जो फेसेस है वो कहीं ना कहीं कोई पॉइंट पे मिल रहे हैं, वो हर एक पॉइंट को क्या बोलेंगे हम, वर्टाइस। उसको हर एक पॉइंट को हम क्या बोलेंगे, वर्टेक्स। तो ऐसे कितने वर्टाइसेस यहाँ पे है तो वो काउंट करते, और कितनी एजेस होंगी यहाँ पे वो भी काउंट करते। तो यहाँ पे ये जो एजेस है वो कितनी होंगी वो काउंट करते, तो कि यहाँ पे टॉप वाली फोर एजेस हो गई, बॉटम वाली फोर एजेस हो गई, और ये जो हाइट वाली है ये फोर एजेस हो गई, यानी कि यहाँ पे तीन बार हमें फोर मिल रहा है, यानी कि four plus four eight plus four twelve edges हो गई यहाँ पे टोटल। अगर वर्टाइस के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे कितने वर्टाइसेस होंगे, तो कि यहाँ पे टॉप के फोर वर्टाइस और बॉटम के फोर वर्टाइस, यानी कि टोटल एट वर्टाइस हो गए। तो यहाँ पे आपने क्या फाइंड किया, तो कि ये जो फेसेस है, वर्टाइसेस है और एजेस फाइंड की, राइट। तो ये जो फेसेस को मिला के ये जो थ्री डी शेप बन रहा है उसको हम क्या बोलते हैं, पॉलीहाइड्रॉन बोलते हैं, राइट। और ये जो पॉलीहाइड्रॉन है उसके भी कुछ टाइप्स है, कौन से टाइप्स है वो जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। और साथ ही साथ यहाँ पे ये पॉलीहाइड्रॉन के बारे में तो हम जानने ही वाले हैं, पर यहाँ पे ये जो क्यूब है और उसके ऊपर यहाँ पे कुछ ये दूसरा एक शेप मिल रहा है, राइट। तो ये जो दो शेप मिला के एक नया शेप बन रहा है, उनकी फेसेस और वर्टाइसेस और एजेस अगर मेरे को फाइंड करनी है तो क्या मैं कर पाऊंगा? यस, ऑब्वियसली कर पाऊंगा। पर आप एक बार ट्राई कीजिए कि यहाँ पे इनकी फेसेस और ये जो वर्टाइसेस है और ये जो एजेस हमने यहाँ पे पढ़े वो कितने हो पाएंगे, कैसे मिल पाएंगे, राइट। आप इजीली यहाँ पे अगर उसको फाइंड कर पाओगे तो वेल एंड गुड, आपको ये जो भी हमारा टॉपिक है वो आपको इजीली पता चल गया। जैसे कि यहाँ पे आप देखो तो यहाँ पे नीचे की तरफ तो क्या है, क्यूब ही है, राइट। ऊपर की तरफ हमें यहाँ पे ट्रायंगल दिख रहे हैं, तीन ट्रायंगल है, तीन फेस है यार, राइट, तीन फेस है और तीनों की तीनों ट्रायंगल है। और वो कहाँ पे मीट कर रहे हैं, एक पॉइंट के ऊपर मीट कर रहे हैं, यानी कि एक वर्टाइसिस पे मीट कर रहे हैं। यानी कि हमने यहाँ पे क्यूब में जो भी फेस, वर्टाइज और एज हमने फाइंड किए थे वो तो आएंगे ही आएंगे, उनमें कितना ऐड हो जाएगा, तो कि फेसेस में तीन फेस ऐड हो जाएंगे ऑब्वियसली। फिर ये जो ऊपर वर्टाइसिस एक बढ़ गया हमारा वो ऐड कर देंगे। और यहाँ पे आप देखो तो कि ये जो हमारे तीन फेस है ट्रायंगल फेस, वहाँ पे नीचे की तरफ जो वर्टाइस वो तो हमने क्यूब में काउंट किए ही थे, यानी कि वो हम यहाँ पे ऐड नहीं करेंगे। फेस तीन ऐड कर दिए, वर्टाइस एक ऐड कर दिया। अभी एज कितनी ऐड करनी पड़ेगी, तो कि यहाँ पे तीन फेस है, तो तीन फेस की यहाँ पे ये एक एज हो गई, एक दूसरी एज हो गई, और यहाँ पे एक तीसरी और एक चौथी, यानी कि यहाँ पे टोटल चार एज ऐड हो जाएंगी, राइट। तो अभी यहाँ पे आप देखो तो आप लोग को मैं बोल कि हमने क्यूब का एज, वर्टाइज और क्या फाइंड किया, फेस फाइंड किया, फिर उसके अंदर हमने यहाँ पे ये ऐड किया। क्या मैं नहीं यहाँ पे ऐड करूँ और डायरेक्टली काउंट करूँ कि इतनी यहाँ पे एज हो गई, इतनी ये फेस हो गए, काउंट कर पाएंगे? ऑब्वियसली कर पाएंगे, वो तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कैसे काउंटिंग करते हैं। पर किसको एज बोलेंगे, किसको फेस बोलेंगे और किसको वर्टाइज बोलेंगे, यह फंडा जो है वो आपको क्लियर होना चाहिए। तो आपके समक्ष यहाँ पे कुछ डिफरेंट टाइप के शेप यहाँ पे दिख रहे होंगे, तो आप यहाँ पे ये जो डिफरेंट शेप्स है उनके वर्टाइजेस, फेसेस एंड एजेस कितने होंगे वो आप फाइंड कर पाओगे इजीली। तो यही आपके लिए आपकी प्रैक्टिस है। और हमने बात की थी पॉलीहाइड्रॉन के बारे में, तो पॉलीहाइड्रॉन क्या होता है और उसके कितने टाइप्स है, यानी कि उसके अंदर कितनी चीज़ें ऐसी आ सकती है जो हमने अभी तक नहीं पढ़ी है, वो जानने के लिए जुड़े रहे हमारे साथ। Thank you.